मेरो आत्मियता आज गर्शंसार गटना क्रम को सत्राउं चर्चामा छाउं राज 29 वर्श देखि आपनो जिवन को बल्द बुद्धि काहिम रहा दा सम्ह बल्द बुद्धि सु निर्भर रहा दा सम्ह आपने नियंत्रमा आपने संचालनमा रत्यो सच्छेमता रहा दा सम्ह को जिवन भोग इस बारे चर्चा गरूं जब हमिलाई 21 वर्श मा यह सत्ता हमी पाऊंच हूं तो यह सत्ता लाई 21 ते 28 वर्श सम्हामिले स्वाधीन या स्वाइच्छेक सो निर्मित गर्णको लागी समय लागने छा या एस पच्छे बोट को फल फल ना शुरुगाने छा या अभाको बोट को भभीश्यें मने को फलन तियो फलाई माओ कारे रत्य रहाने छा तियो फल को भोग करने फिरी बोट ले होए जो तिवो बोट को फ़ल अरुले भोग गर्द शन यहां आये पछी फ़ल इच्छा पोन रुप्ले समाप्त हम्छ यहां आये पछी अनिसको इच्छा रा असाले जिवन विकास को लागी थोरे बंधन राहे को भाई बने यहां आये पछी यो मह को आबरं यहां इच्छा को आबरं जिवन को नहीं विकास को लागी होश ते शुद्ध होश तो आफ नहीं तो कारे रध छेमता को होश यहां माथी को महां आबरं पनी अब तेश बोट माँ भाल लागी सके पछे होल हुन्छ वा बेक्ति बेक्तित्यो माँ गई सके पछे होल हुन्छ यह यह स्वेत्य सत्ता अशिल भाय पछे तेश सत्तामा आमने जुन वेवस्था गाने जाम अब त्यों वेवस्था बनी सके पछे अब को जिवन हो अब को यह वेवस्थीत जिवन हो तेहीं बोट को अब फाल को भाविश से कारे रत रहान छफाल मा उसले दी रहान छफाल अब दीनू आज सम्मा एकाईसों सम्मा वा एकाईस देखे अठाईस सम्मा ठोरे पनी महा आवरान रहा न सक्छ एकाईसों उमेर मां हमरो जुन सिद्धी आयो जुन सत्ता आयो जुन तत्तो ज्यान आयो जुन अमक्छे को अनुभाव उसले गरियो अब यो अनुभाव लाई यो सिद्धी लाई बेवहार मां घोटे रहे हैं न एकाईस देखे अठाईस सम्मा को समाई अज बेक्ति को कुछ सलता लेता अज समाई अबदी अज काम गरना पनी सक्छा तो एस समाई अबदी यो सुभाविक रूप को समाई अबदी हो एस लाईने अपना आउंदा राम रोहन जा तो अब अबको जिवन एस तो देन को जिवन हो एस तो दान को समाई हो आज शम महा हमिले जिवन को उचाई सम्म जाना को लागि इच्छा को बलमा कि हे आरजन को इच्छा धियो इच्छा को बल धियो इसमाति आशा को रोग पनी लागे को भाय पनी अब ये सबाइन हाल भायर जान्च अब महाबरण शही एच्छाइण अब महाबरण रयवभने फेरी त्यों भोटले आफनो फल अफेले भोगने आयाम छाइण अब यो आयाम नहीं नो अधली पहले आपनों कारे स्तीतितिमा यही पहलु कार्मको भल भोग ने इच्छा रही रय भने अब उसको ब्यक्तित्तो फेर काम लाग देन फेर वो अंधकार में पर्च फेर वो अग्यानता में पर्च तो 29 बर्ष भंदा माथी जत्ती सक्त या 29 बर्ष में यो महा आवराण को खोल पुर्ण रुपमा हटनु पर्च यहां सम्म एस बंदा औरको उमयमा जुन इच्छा को बल थियो एस इच्छा को बल जेजे मातियो और लागियो एसमा महा आवराण बन्न सक्छ इसमा उसको पाप चाइन दोस चाइन दोस भय बनी उसले पाप लागने चाइन उपापी बन्ने चाइन अब 29 पर्च भंदा माथी जुन जिबन ले फल दिनु परने समाई हो एसमा पनी एदी मुहा आवराण रहयो बनी एदी लोबले काम गर्यो बने एदी इच्छ्या आशा आकांचा बनी रहयो बने ते जिवनको मुल्ले छैन यो पाप हो एस पाप माँ एस पापको फल बही रहन पाने चाइन बोग दे जाने चाइन फेरी एस को जन्म चक्र चेह तीओ काएम रहने थ तो बोड अब काम्म आए न अब त्यो बोड ले फल दिये न उस एले आपनू फल आपय favorर ले खाने इच्छा, मोह, लोब, आकैंग्छा, त्रिष्णा, इसमा बाचियो भने, ता मानाउं ते बोड को फल अब काम लाट देन, अब काम मा आउंदेन, ते अरु को काम मा आउंदेन, उसले ने आफेले भोगने इच्छा रांच, अब ते उसले ठीक फल देना सक्देन, शुद्ध फल देना सक्देन, अत्यों बोड अब काम लाग देन, ये शरी ने आजको बेक्तित्तो, ये शरी कामे नलागी ने भायरा, एंत्र पशु अबस्तामा आजको मानाउं ये सब भेता बांची रहेकोच, तरे येसमा एक्दू योटा बोड जसमा फल लाग्यो, जसको फल अजे पने हामिले भोगी रहेका छूं, जसको फल लाग्यो, अजे पने हामिले चितकार गर्चूं, हामिले अजे भोगो छूं, अजे मान्द छूं कि तियो भोड माँ फल छूं, तियो भोड को फल को सुगंध अजे भैली रहेको छूं, तियो कहिले नमरने सुगंध, तो कहिलेई अन्ना सक्कीने फ्ल तो बेक्तित्त को फ्ल तो जिवन को फ्ल तो ज्ञान तो बोध तो चेतना तो चेतन इस्टिती लाई सुद्ध रा अरु को लागी अरु लाई दिना को लाएगी दिनों को आयाम अब खुल्च अब बन्च अब दिनम कारे रथ रहांच अब सार्वजनिक जिवन जसले अरु लाई दिन्च जुन बोट मा फ्ल फल्यो तो अरुले खान्च फेरी यो बोट को फल्यो तो अरु भाईले खाई खाऊश भन्य चेस्टा पनी यो पनी समाप्त होन पर्च दिने को लागी चेस्टा पनी नहोश दिने मोह दिने एक्छा यो पनी नहोश सुभावी खोश फल्योश तत्य फल्यो लाई अरुले भोग गर्चन नहीं जस्तो खाल को फल्यो यहां हरेक बेक्ति को पोट मा अनेक अरुले खान्च आपने खाल को फल्यो आपने स्वार को आपने सौंदरे को आपने सुगंद को आपने सुरूप को आपने रंग को फल्फल्च स्वाई फल्यो भोग को प्यास नहीं नेटाउनामा काम गर्ने हो भायपने स्वाई को आपने भिन्नाता रहन्च जस्री आमीडे देखना सक्छूं जय विक्तावां इसरी ने आपनो बोट को फल्फल त्यों स्वाध जस्त्य शुके होश्च भली रहन भली रहन एदी स्वाध ती तो छा भने तेसले आउसद्धी को क्याम गर्नेच फल्फल मीठो छा भने तेले पस्टिक्ता को काम गर्नेच फल्फल विक्रीद नहोस न विग्रियोस विग्रियर बने को पितुल पन आउसदी होईन बहता बरन बनाई रहनु मल जल्फल आफनोच स्वैम को सब्दा स्वैच्छीग जिबन लिलाहो एसलाई अनकोल बनाई रहनु यो बनाउनमा कारे रत रहनु तो फल सुस्च फल लागी रहन्च तो उसले दीने रहन्च वो कारे रत रहनु नहीं दीनु हो जस्मा फल इच्छा मुडईना दीनमा पन इच्छा नहुनु भने पचे अब अब मुह आबरन समाप्त भयो सकी हो अब यस्तो खाल को जिबन लाई नहीं मक्त जिबन पनिंच श्वैच्छेक जिबन लिला यहां बाट शुरू हुन्च 21 परसो ते खी 29 सम्मा त्यों सिद्धित थियों तर हमले तेसला बेभार मां घोटेरा हेरे कार थियें। अब अब बेभार मां घोटेरा पनि इहेरी सकें। अब को समाई हो शिद्ध बेक्टित्तो को कारे रत्त बेक्टित्तो को जो इस्षुरी यह जेतना हो अब कारे रत अबस्थाम आयो अब उसले जिए कर्म गर्छ उसले हवाई जहाज उडाउंच उसले और हंसले हास्पिटल मां शेवा गर्छ या उसलिए खेत मां काम गर्छा यो काम को कुने सानु ठोलो रहने चाहिना उसलिए जिय कर्छा पून विक्तित्तो को सहित कर्छा उसलिए जुन शुके काम गर्ष तो पून विक्तित्तो को होश सवार यही हो मख्ये उदेश से यही हो उसलिए काम की गर्छा अब यह संगर सम्मंद चाहिना उसलिए जही शुके गर्छा उचको फल जस्तो शुके होश तेव अनेक फल चन अनेक काम का रूप हरू चन अनेक स्वाध हरू चन अनेक सुगंद हरू चन यहां हरेक बेतिको रूप ने फरक फरक चाहर यही अनुसार को ने फल लागने चा उसको आफनो पन, आफनो परकिर्थी, आफनो परवेर्थी, आफनो गुर्धार्म अनुसार को ने फल लागने ता उसलिए अउसधी को फल दिना चाहां चाह यह पौश्टित्ता को फल तेव उसको श्वैच्या मांभर पाच्या वो बुद्धले जस्तु ग्यांधिन चाह या ग्यांधिले जस्तु विवहार्मानी गौईर उत्राच्या योज को परिश्थिती जनित अबस्थामा भर परच्या आता हम जहां जिये गरी गहांचा उसको विक्तित्तो को मुल्ले हो यो हामी सभई को मुल्ले हो यो हामी सभई को लगछे हो तेहां समप्पोगन। तेव चेतन इस्थिती समप्पोगन। तेव बेतित समप्पोगन। और यहां धेरे कही होए ना यो यहुटा चेतन इस्थिती मात्र हो तेव चेतन इस्थिती समप्पोगन। पुग नुँ जहां मानवी ये छेमता अफनु हाद मा हुन छा मानवी ये छेमता को उसले पोण रुपमा परिपोण रुपमा उपयोग मा लेवनो सक्छा अफनु छेमता जान न सकने इस्तिति जाने को इस्तिति तियो चेतन इस्तर जो मानव माछ तियो आसील भाय को इस्ति अरुप यही होई यही मानविये उच्छाई बाट जिगर्शं तियो मानिस को पोणता हो मानव स्वरुप मान जन्मन मात्र पोणता होई उसको चेतन अधिक्ता को बस उसको चेतन अधिक्ता को उपयोग उसको चेतन उच्छाई को उच्छता सम्म पोग्ण यहो मानविये जिवन को लग्छे तब यहां एस मुक्ति को एस मुक्छे को एस समाधि को एस निर्वान को एस अलव कित्ता को एस कैवल लेता को आमिजे शब्दम जिशुकी भनंव यो भून जिवन को यो सिद्ध जिवन को यो मानविय उच्छाई को भोग अब 29 बर्स देखी माथी रहनी छाँ उसको बल रब बुद्धी रहना सम्म बल रब बुद्धी अपनु बसमा रहना सम्म अब उसको आयो उसको हाथ माच परकृति मा सुभाभिक रुप को उमेर अबदी लाई पनी मानिसले स्वेचीक रुप मा भोग न सकताच ति उमेर अबदी तल माथी परना सक्छा उले स्वेचीक रुप मा कम से कम रद धेरे सम्म धेरे हथ सम्म तो परली रजाना सक्छा अब दहा इस उमेर को हद पने अपनो हाथ मानियों आयो को जोन हाथ जो अपनो हाथ माहुष यहां अपनो स्वास्ते अपनो हाथ माहुष अपनो जीवन अपनो हाथ माहुष अपनो जीवन अपनो हाथ माहुष अपनो हाथ माहुष अपनो जीवन अपनो हाथ माहुष अप येवटा जैवित्ता को संचालक, सर्वी, सर्वा, सर्भग्य लेखती तो बन्द छो, तो यू जिबन, पूना जिबन हो, येसको भोग, उसको सारीरी खमबल, बॉद्धिक, उसको बुद्धी, को बल, कारे रत्ती स्थिती रहांदा सम्म, वो, बाल ले निर्भरता को जस्तो निर्भरता, रहांदे यें, जब शरीर बुद्धिक, कमजूर बन्द जानच, तो फेरे बाल ले निर्भरता जस्ते निर्भरता आऊंच, लाए दोश्ते त्यो उच्च को टिको जिबन जिव भने, पोना जिव भने, त्यो निर्भरता पने, स्वैचिक, बनाऊना सकेंच, जहां उसको बल बुद्धी पने बसमा चाईना, त्यो पने स्वैचिक, बनना सक्च, बनाऊना सकेंच, मर्नु पनी स्वैचिक हुँँच, मर्नु पनी अपनो हात मा हुँँच, सबेगी स्वैचिक हुँँच, यहां अब उनां 30 बर्ष भंदा माथी गवाए पचिक, कुने पनी निर्भरता दे काम गरने चाईना, अब बाल्ले निर्भरता फर्किने चाईना, त्यो बुड़ेवली महांने देखनाचो सक्षों बाहिरे बाट्र, फेरी बाल्ले कालको जस्ते हुँँच, तरे त्यो खएन, त्यो एस तो निर्भरता हुएन, त्यो आपनो बसमा हुँच, आपनले मरनी अब दी आफेले ताय गारना सक्ष, मैं एर्च दिन मर्चू, बनेर उसले आफेले ताय गारना सक्ष, स्विच्छी क्रुप मां मर न सक्ष, बने त्यो बुडवली मां आउने जुन निर्भरता हुएन, एस मांची पीर माननो पर्देन यो अज्यानी ज़िए। क्रुप मां म मां पर्देन, एस देले खर्देन, इस दिन मां य।